नमस्कार मित्रो इस वक्त मोसम को लेकर बड़ी ख़बर आ रही है क्योंकि साथ जिलो में आज बाहरी बारिष का लट जारी कर दिया है जैपूर जोदपूर विकारेर में बारिष से दस जिलो में जवरदस्त बरसा देखने को मिली राजस्तान में मौनसुन फिर्ष स्ख्री हो गया इसका असर पूरी राजस्तान के कैई जलो में तेज बारिष तेगने को मिली जैपूर जमेर बरतपूर उद्यापूर संभाग के जलों में दो से चार इस तक बसाद होई साथ यी बारिश से तापान गिरावर्ट देकने को मिली ओमस्जी काफी जादा रात मिली इसके बाद परदेश के पच्ची मिरास्तान की लाइकों में बारिश का दोर चला के जड़ी जुगों पर अच्छी बारिश देखने को मिली क्योंकि विका ने जोधपूर शहित। पा लाइक करें बाक्स में कमेंट करके बता सकते हो फिलाल आपके जिले का मौसम केसा बना हुआ है कॉमेंट बोक्स में चलूर बताइए क्योंकि बंगाल की खाड़ी से आ रही नवी पाली होंके कारण राज्टान में मौंसुन एक्टिव हो चुका है इसी कारण पश्चीमी रा जाइपूर के जारी फॉर्कास्ट के मुताविक एक साइक्लों सेर्क्लों शेर्क्लोशन शेंट्रल पाकिस्तान पर बन गया वहां से एक मौंसुन ट्रापलाइट पंजा भर्याना उत्रपरदेस होते हुए नौर्थ इस्ट तक बुजर रही है जिस कारण सिस्टम के करण लागले तीन दिन तक रास्तान के दिकान से हिंसों में बारिस का दोर सुरूरे गया और आज साइज जुलाई को पश्चिमी रास्तान के जालोर जोद्पूर नागोर पाली के अलावा कोटा करोली जरावार चितोडगिट बुंदी में भारी बारिस का अलट जानी होई पूर्वी रास्तान के कोटा क्रोली स्वेमादुपूर जालावाड चितोडगड बुंदी बेलवाड़ा में भारी बारिस का अलट जारी किया लेकिन आठ जुलाई को डूंदरपूर सीरोई उद्यपूर जालोर जैसलमेर भीका रेर बार्ड मेर एरिया में कहीं भारी बा बारिस के लिए रेड अलट कुछ जगों पर जारी कर दिया लेकिन ऐसे कई चेक्त्रेर राजस्तान के सभी जिलों की बात ग्रतों मत्यम से तेज बारिस होने का अनुमान है आज राजस्तान के विकादे संभाग के गंगार्यागर अनुमान गड़ चूरु साहित सिकर अंगरपूर बासोड़ा परताब गड़ चितोड़ जोद्पूर पाली बाड़ में जैसल में समयते इन जगों पर मत्यम से तेज बारिस होने की अनुमार है और मौसम की बड़ी जैनकारी के लिए कि सांसातियों अभी आप इसेन को सब्सक्राइब जरू कर लिए वीडियो